हालो एफिरिवन, कैसे हो आप सभी। आपको पता है मैं पापा जी को हमेशा मना करते हूँ कि पापा जी प्लीज आप काम मत छेड़ा करो हम प्लंबर भाइया से करवा लेंगे लेकिन पापा जी ना पहले करते हैं कहें के नई पैसे बच जाएंगे और हमेशा और उसके बाद पते है क्या होता है वो काम ढंग से नहीं होता क्योंकि देखो जिसका काम उसी को साजे हना जो पलंबर भाया को आता है काम वो पापा जी को थोड़ी आता है पापा जी क्या करते है यूट्यूब पे वीडियो देखते रहते हैं और उसमें से सीखत और आपान पापा जी बोलते हैं और फोन भूला लें तो लिए उमकुल वागता है उसे बड़ियां पापा जी को इतनी मेहनत करी और यह देखिए आज मम्मी कह रहे थे कि उनके कुछ स्पेशल गैस टाएंगे घर पर कोई हो मुझे नहीं पता मैं नहीं जानती तो मम्मी सफाई कर रहे थे घर के बाहर गे कुड़ा पता नहीं कैसे आया तो मम्मा कह रहे थे इसको निकाल दू पहले क्लीन कर दू और अभी घर थंड इतनी ज्यादा हुई नहीं अभी जैसे नवंबर है न तो मेरे ख्याल से ना इस महीने नवंबर के ना पंदरा दिन बाद थोड़ी थोड़ी थंड शुरू हो जाएगी अभी तो वैसे नोर्मल लगता है ना गर्मी लगती है ना सर्दी लगती है धूप में भी खालो ममा खाएगा बाबू आजो हमारी लसी भी आ गई मैं दो बड़ा गिलास पीओंगी इसको मैंना इक बर और इसमें एड करके मिक्स कर दूँ कहीं पानी पानी रह जाता है फिर इस पानी नहीं है यह है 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 इस घर में तो सामने ताला लगा दिया चापी मेरे हाथ में सामने वाले घर में और लगा देते हैं ममी भी क्योंकि घर पे है नहीं आप यहां पर यह बिल्कुल मत सोचेएगा कि स्कूटी पापा जी बहुती मतलब ओवर लिमिट में चला रहे है एक्चुली मैंने थोड़ी सी स्पीड बढ़ा दी थी यहां पर तो अभी हम यहां से निकलेंगे अग्चुली क्या है ना कि मैं चाहती थी विहां को जूस पिलाना और होता क्या है कि जब तक पापा जी लेकर आते हैं ना टाइम लग जाता है और फिर वो कड़वा सा हो जाता है और कई बार शेक होता है जैसे मैं आपको बताओं जैसे पपीता शेक होता है वो ना अगर जब टाइम पीलो तो पीलो लेकिन बात में जैसे पपीता और दूध का कॉंभिनेशन कुछ ऐसा होता है कि वो बहुत कड़वा हो जाता है इसे लिए और यह जा दूर भी नहीं था बहा है क्या क्या है सब्जी में? अलू बड़ी है अलू बड़ी है अलू क्या ले वान प हम देखते हैं तो यहां पर देखिए गरम यहां पर कड़ी है और यह दाल है अच्छा खासा पार्क है यहां सामने बढ़िया पार्क है यह है अलू गोबी हैसेदार यहां सो ओजती है घर पार्क हाजाना यहां से हमाराओ एक आए घर पर तीस वाला पापीटा शिक बना दो छुटा मोसमी और बनाना है पाइनेपल का ओके तो पाइनेपल का बना दो यह जो पाइनेपल का जूस हम बनवा रहे हैं यह 80 रूपीज का था और जो वो वाला आता है न मोसमी का वो आइधिंक 50 रूपे का या 60 रूपे का ऐसे है जैसे बड़ा गिलास लेना हो तो 50 का होता है तो पपीता शेक में पीती मुझे लगता है Пपापा जी ने आज बाल कड़ाए है मेरे खिए से लंबे से होरे थे अब बिल्कूली छोटे छोटे से लग रहे हरे हैं ये देखिए ये है रुकचा विहान हमारा पाइनैपल मोसमी मिक्स जूस है आजा बचे आप भी पीलो Patron Jee बाबू पिलो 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 पिले हो अचा तो बताओ बढ़ना मैं पीलो भात पियोगे खेलना नहीं है चली न भाया को जो मतलब जहां खाना पैक करवा रहे थे तो यहां पे भीड बहुत ज्यादा थी बहुत ज्यादा मतलब मैं देख रही थी मतलब पांचे लोग उठते खाने से फिर दो चार बंदे और आके बैठ जाते थे तो यहां पर थोड़ा सा टाइम लगना था तो मैंने न मतलब एक जगा बैठने की इच्छा नहीं हो रही थी जूस बात की बचा हुआ मैंने पी लिया था और यहां पर दे आज मैं आई तो मैंने कैप्चर करी लिया देखे कितने साफ सुत्रे दढंग से सपाई से कितने अच्छे से खाना बनाया जाता है आप लोग कहते हो ना कि जैसे बाहर का खाना काते हो बाहर का देखिए मैं अगर बाहर की चाउमीन खाओं या फिर बर्गर खाओं तो वह मैं रूक्सान क्रत अन का रहे हैं हम सबजी रोक्या आप मुझे एक बात खुझ सोच है आप मालो एक राजमा चावल कि परिख युझा आप बेच रहे हो आप चाहोगे कि आपको आजकल हर कोई साफ सफाई मांगता है देखें बाहर भी खाना खाते हैं तो इसलिए देखें पूरा साफ सफाई से देखो कितनी शुदता से अच्छा बढ़िया खाना बनाया है पैक किया जा रहा है भी देखें रोटियां तियार हो गई थी और लस् सबजी तो ऐसी छोड़ देंगे बलकी फिर अबस इतनी दूँगी यह मैंने मिल पापा जी की थाली बना दी अपनी अभी बाद में बनाऊंगी इसको रफदू गरम है लस्सी भी है साथ में लस्सी भी देते हैं देखो 120 रुपे की थाली थी जिसके अंदर लस्सी भी है प अब का खाना मैं विहान मेरे साथ खा लेगा आप खालो यह विहान की रोटी इस पे देखो मैंने एक्ट्रा गी लगा दिया घरसे ताकि इसको थुड़ा पो शकता तु मिले साथ में बस आलूल निकाला है मैंने सबजी में से सुखा आलू के साथ लगा के खिलाओंगी बहुत बहुत साल पुरानी बात है जब मेरी एजुकेशन कम्प्लीट हुई थी और मैं करीबन चोबीस साल की थी थी इस चोबीस साल की होंगी तो ना हम रहते थे ना तो हमारे ना मतलब नस्दीक में परोसी थे ठीक है तो उन्होंने पता है मेरी मुम्मी क्या थे थोड़ा परोसी, थोड़ा सांपुजा से बाफ्चीत करती है तो नियुके तनी बात ही धाया मेरी मुम्मी ना पता है कि मही को गुंते-फրते हो गई उसके बात पत्या हूँ पता है उसके सिर्फ चार या पांस दिन बाद मतलब उस टाइम तो वो जो अंटी थी उन्होंने इतरे इंटरस्ट से अच्छा लड़की बीटेक फड़ी हुई है अच्छा सुंदर भी है दिखने में भी अच्छी है बढ़िया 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 चली गई फिर चार-पांस दिन बाद के लिए बात करें वो तो इतने पैसे वाले हैं मतलब ऐसे बोल गई मैं सच बोल रहे हैं विल्कुल यह बात ना क्योंकि मेरे सामने नहीं हुई थी बढ़ पिर मेरी मम्मी ने आके मुझे बताया कि वह ऐसे बोली अब मैं आपको बात बता हूं भी यकीन नहीं करोंगे उन कि क्यों हो घ्राला का खुद आइडिया लगा लो जो बंदा सामने यह बात बोल रहा हूं मतलब सामने मतलब किसी और सामने मतलब आपना यह बात तो एसी हुते हैं मतलब बंदा पीच एकर ले कि यार चल आ हम नहीं पढ़ते हैं शकर में या कुछ भी शादी अरिश्ते मे लेकिन आप सामने उसके जाके जैसे मेरी माँ के सामने जाके आप यह बात बोल दो तो अप खुद सौच के देखो यह चीजा कि वह बंदे वो कितने रूड होगे हाँ ना तभी तो मतलब ऐसा चीज़ें होती है देखो जहां पर यह होता है ना पैसा ज्यादा मैटर करता है रिचते नहीं चलते है लूज sitting my his is a और मेरा भाई की भी आलते साल वरी सरकारी Fish लगा हुए बापा जी लग recently और मैं B.T. करी हुई लड़की B.T. कि क्या होता है इंजिनियरिंग की पढ़ाई की हुई लड़की और उसके बावजूद भी ये बात बोल गए क्यों भई और हम भी तो आपके पडोस में हैं अगर आप सरकारी घर में रह रहे हो क्या हमारे पस बारात को खिलाने के लिए भी पैसा नहीं होगा जस्ट बिकोज क्यों बोला ऐसा क्योंकि मेरे पापाजी का आपको पते है थोड़ा सा सिंपल तरीके से रहते हैं इतना वो निए यहां पहनावे ओडने में मेरी ममी भी आप खुँद देखते हों कितने सिंपल रहते हैं कुछ भी सूट पहलेंगे यह दिए कि लिक सांस्यृक्त का लेखी जयर रहते हैं यह दुन भी पहनते हो हो जेवर की कभी अःसे चीज 실़ सब्याशनी सबस्क्रायशनी है मुझे लोकर में रखवा लेकिन पहना कुछ नहीं है कि बेटी को दे दे देंगे उस टाइम रख रखा था और मेरे को अच्छे से अच्छा दिया मेरी मुझे लेकिन आप यह सोच के देखो लोग ना सिरफ पहनावे से कोई अगर घर में अगर किसी के अच्छा फर्नीचर न कोन और नोकरी कर और अगे बढ़ लाइफ में तब की बात आईए तब की बात आईए